बूत अपने पूलए फरिंवार यह ए खासकर करेंगे फिड्च स्ट्रीक्स और बोड ही चाहिए देगो सिंबल्स ही बात यह कि टेस्ट्रेस्टरॉं बहुत इंब्वाटेंट हॉर्मोन है अगर हम मसलर्बिल्डिंग की बात करें मसलमास की बात करें लिपीडो पावर सेक्स पावर जो भी हर चीज के लिए डेली लाइप लिए उड़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हॉर्मोन है टेस्टेस्टरों जनरली मैं देख रहा हूँ आजकल बिगनर से गलती करते हैं जिम जाते ही ट्रेनर अगर उसको सजेस्ट कर देते हैं अगें सारी ट्रेनर करते हैं कुछ करते हैं कि टेस्टेस्टर उन बूस्टर ले वाल Rice क्यों ले न क्या आपने नैचोरली वो सारे काम कर Demi ौष्ट होसकता है तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले पाँच ऐसे इसे इंपर्बटेंट ही जो कि आपका tes टेस्टरों लेँन नैचोरली रा आप अगर quality sleep लेते हो, 7-8 गंटे की uninterrupted, तो studies में पाया गया है कि tested strong level, जो body का है, 10-15% तक उपर जा सकता है, यह तो हो गया सबसे पहला factor, तो यह आपके हाथ में, आराम से कर सकते हो, दूसरा, हम वोकस रखते हैं, carbs intake, protein intake, हम healthy fats को कई बार आप देखना, avoid करते हैं, कई सारे लोग करते हैं, कई बार मैं भी सच बताओ, मेरे भी meal से skip हो जाता है, मेरे माइड में आता रहे हैं, आज तो good fats मैंने लियाएंगी, good fats में बहुत सारे sources हैं, omega 6, omega 9, essential fatty acids हैं, अच्छी अच्छी sources हैं, तो आप ले सकते हैं, जो इसे flaxseeds हैं, उस पर मैं एक separate video ले हूँगा, हाँ, YouTube पे आपको पता ही है, कि ऐसे informative video मेरी शायद तीसरी होगी, तो जो नए लोग हैं, जो इस video को देख रहे हैं, चैनल को subscribe करते जाना, अगर content पसंद आया हो, तभी like करके, और उसके बाद like करके, यह दिखा देना कि हाँ, content पसंद आ रहा है, इससे एक motivation मिलता है मुझे भी, क्योंकि YouTube में नया हूँ, तो पदा तो चलना जी, कितने लोग को पसंद आ रही है video, तो subscribe और like कर देना video को, share करना नहीं करना वो तुम्हारे उपर है भाई, anyways, तो topic पर आते हैं वापस से, दूसरा, good fats, तो good fats आप consume करोगे, उससे भी testosterone level उपर जाता है, protein important है, carbs important है, लेकिन good fat भी उतना है, तीसरा, सबसे एक और important, sunlight, exposure to sun, मतलब धूप में जाना, तो हम avoid करते हैं इस चीज़ को, during lockdown जो छट पे जा सकते हैं, या किसी भी दरीगे से आप sun exposure में जा सकते हो, अगर protection देखना है, या चेहरा काला ना हो जाए, यह सब भी एक factor होता है, भई obviously grooming को, मद्य नजर रखते हुए, तो sunscreen के use करके जा सकते हैं, क्योंकि sunlight में जो vitamin D होता है, वो भी आपके testosterone को rise करता है, और यह scientifically proven है, तो यह इतनी easy easy चीज़ है कि आप कर सकते हैं, और इससे आपके testosterone boost हो जाएगा, क्यों starting में testosterone boost हो जाएगा, क्या ज़र्वत है, आप मुझे बताओ, पैसे extra हैं तो भाई, वे प्रोटीन में खर्च करो, उसका सही जगा invest करो, मतलब जो भी आपकी जो भी priority है, गलत जगा मत invest करो, मेरा तो यह ही कहा हम है, कि मैं आपको guide कर दो, कि कहा पैसा invest करना आपके लिए beneficial होगा, चौथा एक सबसे important factor ये भी है, कि हम multi vitamins को अपने supplement stack से दूर रखते हैं, जाधा तर मैंने देखा है, ऐसा क्यों करते हैं पता नहीं, बढ़ सच बतारहों, आप कुछ भी consume करते हो, चाहे protein हो, carbs हो, protein supplement हो, कोई भी nutrients हो, बोड़ी का जो absorption rate, जिस ratio से बोड़ी उसको absorb करती है, जिसे मैंने protein लिया तो कितना absorb हो रहा है, ये पता है कैसे boost होता है, multi vitamins है, और आपको जो multiple vitamins मिलता है, तो सिर्फ absorption ही हर तरीके से आप healthy होते हो, fit हो जाते हो, तो ये एक बहुत important factor है, इन चीजों का अगर आप ध्यान लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, अब coming to the last point, और ये थोड़ा से contradictory है, एक बहुत important बात बताता हूँ आपको, sorry, हम कोई stress लेते हैं, हम overthinking करते हैं किसी चीज को लेके, तो एक cortisol नाम का hormone release होता है, शायद अभी तक आपको ये बात किसी ने बताई नहीं हो, पर मेरे चनल पर आपको कुछ ऐसे ही content मिलने वाल है, जो शायद अभी तक आपको किसी ने बताई ना, तो cortisol जब release होता है, तो ये ऐसे समझ लो, ये टेस्टेस्टोर नहीं होता है, और आप जब भी overthinking करते हो, ये stress में रहते हैं, तो cortisol उपर रहता है, तो देखो, यार, life में stress तो आएग जब आप वरकाउट करने जा रहे हो, तो उस समय आपका testosterone level उपर होना चाहिए, ये एक मतलब मेरा यह मानना है, बाकी तो again, situation is always uncontrollable, उस समय भूल जाओ, earphone उठाओ, ऐसे लगाओ, motivational song लगाओ, motivational video, जो भी आपका motivation है, किसी की बात सुनो, automatically आप देखोगे, stress कम होगा, उससे कि आपका को कॉर्टिसोल नीचे जाएगा, तो टेस्टेस्टेस्टरोन उपर जाएगा, तो बाद में तो भाई, जो दिक्कत है लइफ में, तो गोंफिर के आएगी, पर डोंट लेट, you know, don't let that feeling impact your bodybuilding, right, don't let that, what you say, stress impact your performance in the gym, right, तो ये इन पांच चीज़ों कर आप ध्यान डोला फट के बाहर आजाएगा, ये चीज़े मुझसे नहीं हो पाएगी, anyways, care, तो ये चीज़े आप ट्राई करना, और आप जो जो चीज़े मैंने बताई है, इसको ट्राई करके देखो, एक महीने में मुझे लगता अच्छा खासा result आपको दिख जाएगा, इन चीज़ो और वीडियो पसंद आए, लाइक कर देना, चानल सब्सक्राइब कर देना, फोड़ा कॉंफिदेंस तो बूस्ट करो यार भाई का, मतलब यूट्यूब पे कुछ आया हो यार अभी, ठीक है, anyways, और कोई परसनल क्वेश्चन हो, कोई भी टॉपिक हो, बी टाइट रिलेटे अपना कोई इस्यू चल रहो, इंस्टाग्राम पे आजो, और वीडिने 07, DM करो, और उदर जो अल्रेटी मेरे फॉलोवर्स है, मेरे फैमिली है, वहां पे, 81, 82 के के, असपाज मैं चेक नहीं गया, तो उनको परता है, I do not charge for these things, और कई बार में अप फुरी में डाइट क्ल गरूँ आपसे, तो that will be all for today, अपना ख्याल रखे घर में रहें, सेफ रहें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, take care everyone, stay fit.